हेलो दोस्तों, हमारे चैनल में आपका स्वागत है। दोस्तों, आज हम श्री नवग्रह स्तोत्र लेकर आए हैं, जिसके बारे में कहा जाता है इसका पाठ मात्र करने से दुस्वप्न नाश हो जाते हैं, ऐश्वर्य की वृद्धि होती है तथा आरोग्यता की प्राप्ति होती है। श्री नवग्रह स्तोत्रम। जपाकुसुम संकासं काश्यपेयं महाद्युतिं तमोरिं सर्वपापघ्नं प्रणतोऽस्मि दिवाकरम्। दधिशङ्खतुषाराभं क्षीरोदार्णवसम्भवं नमामि शशिनं सोमं शम्भोर्मुकुटभूषणं। धरणीगर्भसम्भूतं विद्युत्कान्तिसमप्रभं कुमारं शक्तिहस्तं तं मङ्गलं प्रणमाम्यहम्। प्रियङ्गुकलिकाश्यामं रूपेण प्रतिमं बुधं सौम्यं सौम्यगुणोपेतं तं बुधं प्रणमाम्यहम्। देवानां च ऋषीणां च गुरुं काञ्चनसन्निभं बुद्धिभूतं त्रिलोकेशं तं नमामि बृहस्पतिं। हिमकुन्दमृणालाभं दैत्यानां परमं गुरुं सर्वशास्त्रप्रवक्तारं भार्गवं प्रणमाम्यहम्। नीलाञ्जनसमाभासं रविपुत्रं यमाग्रजं छायामार्तण्डसम्भूतं तं नमामि शनैश्चरम्। अर्धकायं महावीर्यं चन्द्रादित्यविमर्दनं सिंहिकागर्भसम्भूतं तं राहुं प्रणमाम्यहम्। पलाशपुष्पसङ्काशं तारकः ग्रहमस्तकं रौद्रं रौद्रात्मकं घोरं तं केतुं प्रणमाम्यहम्। इति व्यासमुखोद्गीतं यः पठेत् सुसमाहितः दिवा वा यदि वा रात्रौ विघ्नशान्तिर्भविष्यति। नरनारी नृपाणां च भवेद्दुःस्वप्ननाशनम्। ऐश्वर्यम् अतुलं तेषाम् आरोग्यं पुष्टिवर्धनम्। ॐ महर्षि व्यास विरचितं नवग्रह स्तोत्रम्।
हेलो दोस्तों, अगर आपको हमारी वीडियो पसंद आए तो लाइक, कमेंट और शेयर करना ना भूलें तथा चैनल को सब्सक्राइब अवश्य करें, जिससे कि आगे आने वाली वीडियो आप तक पहुंचती रहें। धन्यवाद दोस्तों।